को लंबा और शाइन करने के लिए कुछ इजी से स्टेप बता दीजिए प्लीज, जिसे हम आसानी से कर सकें। बाल हमारे सिल्की स्मूथ हो जाएं, कुछ ऐसी रेमेडी मिल जाए हमें कि हम मतलब आसानी से कर सकें। ये तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाती है ये सब रेमेडीज़ वगैरह करके, बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार रिजल्ट देने वाली होने वाली है। छोटी छोटी चीज़ें आपको बताऊंगी और वो भी हेयर ट्रीटमेंट है। हेयर ट्रीटमेंट आपको कैसे घर पे करना है और उस चीज़ के क्या क्या रिजल्ट आपको मिल सकते हैं। छोटी सी चीज़ है वो एक। क्या अप्लाई करें कि बहुत ज़्यादा हमारे सिल्की स्मूथ हेयर हो जाए, तो आपको यूज़ करना है एलोवेरा। मैम हम एलोवेरा तो यूज़ करते ही हैं। एलोवेरा मैं आपको बताऊंगी आज कैसे यूज़ करना है और आपको क्या क्या बेनिफिट मिलेंगे। छोटे छोटे आपको मतलब शॉर्ट्स के अंदर छोटे छोटे टिप होंगे इसके अंदर भी क्या क्या रिजल्ट है, छोटे छोटे रिजल्ट मैं आपको बताऊंगी इसके अंदर कि एलोवेरा कैसे वर्क करता है, कितने टाइम इसको लगाना है, कैसे मतलब क्या मिक्स करना है इसमें, सब आपको बताऊंगी। मैम मुझे एलोवेरा सूट नहीं करता तो क्या करें, उसके लिए भी सोल्यूशन बताऊंगी। देखते रहिएगा, वीडियो में बने रहिएगा, स्किप करे बिना वीडियो को देखें। मैं आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। Hello my beautiful and wonderful family, welcome back to my channel typical health. Typical health पे मैं अनुपमा जैन आपका हाथ जोड़ के स्वागत करती हूँ। मेरे चैनल पर आपको हर तरह की रेमेडी देखने को मिलती है, चाहे वो स्किन केयर है, हेयर केयर है या फिर हेल्थ केयर है। आज मैं आपके लिए छोटे छोटे टिप लेके आई हूँ, मतलब उन टिप का क्या रिजल्ट है छोटे छोटे टिप्स में आपको बताऊंगी। एलोवेरा के हैक्स, मतलब एलोवेरा में क्या मिक्स करके आपको अमेजिंग रिजल्ट मिल सकते हैं। तो let's get started. जो मैं आपको टिप्स आज बताने वाली हूँ। अगर आपको मेरे चैनल पे कुछ भी अच्छा लगता है या वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती है, पसंद आती है, तो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करे बिना बिल्कुल नहीं जाना। सब्सक्राइब का रेड कलर का बटन है, उसे ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद आपको क्या हो जाएगी, एक बेल नजर आएगी, घंटी नजर आएगी। बेल को आपको हिट करके उसे ऑल पे सेट कर देना है। तीन ऑप्शन खुलते हैं। ऑल पे सेट करने के बाद आपको क्या करना है, सब्सक्राइब हो जाएगा, आपको नोटिफिकेशन उससे क्या बेनिफिट मिलेंगे, मतलब आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले जाएगा, सबसे पहले मतलब आपको उसको बेनिफिट मिलेंगे मेरी रेमेडी के। तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करना है। फ्रेंड फैमिली के साथ जितना शेयर करेंगे उनको भी बेनिफिट मिल पाएंगे मेरी रेमेडी के। और कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है कि रेमेडी कितना वर्क कर रही है, क्योंकि आई कोलेस्ट्रॉल के बेस्ट रिजल्ट मुझे इसलिए मिले थे क्योंकि लोगों ने मेरे साथ छोटी छोटी चीजें शेयर की थी कि मैम ऐसे हो गया, अब ऐसे हो गया। मैं आपको साथ साथ उनको टिप देती रहती थी कि आई कोलेस्ट्रॉल के निशान जल गए हैं, मतलब इतने अमेजिंग रिजल्ट मिले हैं उस वीडियो के। ठीक है, तो आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में टॉपिक भी बताने हैं, रिजल्ट तो डेफिनेटली मतलब आपको शेयर करने हैं, तो आपको भी अमेजिंग रिजल्ट आगे वाली रेमेडी में मिलेंगे। टॉपिक से मुझे पता लग जाएंगे आपको कौन से अच्छे लगते हैं। और आपको क्या करना है, लाइक करे बिना बिल्कुल नहीं चाहिए। लाइक का थम्स अप का बटन ऑन कर दीजिए, जिससे हमारा मोटिवेशन अप होता है और भी हार्ड वर्क करने का। अगर आप मेरे बारे में पर्सनल इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, मेरे चैनल के बारे में और डिटेल चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करना है। इंस्टाग्राम पे भी मैं मतलब वहाँ न्यू न्यू अपडेट डालती रहती हूँ। इंस्टाग्राम हैंडल है मेरा, स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है, टिपिकल हेल्थ 1502।
इसलिए आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। मतलब फर्स्ट रिजल्ट आपको बताऊंगी जो आपको मिलने वाले हैं। एलोवेरा में नींबू मिक्स करना है, कैसे मिक्स करना है वो आपको एंड में बताऊंगी। स्टार्टिंग में बता दूंगी तो वीडियो छोड़ के चले जाते हैं, आपको पूरे बेनिफिट्स उसके बिल्कुल नहीं मिलेंगे। तो आपको एलोवेरा और नींबू के क्या जबरदस्त बेनिफिट है, हमारे फोलिकल्स को मजबूत करता है, स्ट्रोंग करता है, बालों से मॉइस्चर को, डैंड्रफ को गायब करता है। हमारे फोलिकल्स और ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होगा तो बालों की लेंथ भी बढ़ेगी। ये थे आज का फर्स्ट रिजल्ट। एलोवेरा और नींबू को मिक्स करके लगाने से हमारी डैंड्रफ यानी रूसी हमारी बिल्कुल गायब हो जाएगी, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन ना इतना बेस्ट कॉम्बिनेशन है, आप मतलब करके देखिए मेरे कहने से। कितना रखना है डिटेल में आपको बताऊंगी आगे वाली टिप में, आगे वाले रिजल्ट में। छोटे छोटे रिजल्ट आपको मतलब बता रही हूँ, आपको मतलब करने का मन करेगा, छोटी छोटी चीज मैं आपको बताऊंगी तो कंटिन्यू बता दूंगी, तो आप ऐसे ही मतलब उसको स्किप करके देख लेते हैं, ठीक है। तो उसके अंदर क्या होता है, नींबू के अंदर आपको पता है बहुत ज्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज होती है, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती हैं और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती हैं। हमारी डैंड्रफ को, स्किन के इन्फेक्शन को भी दूर करता है। एलोवेरा तो रामबाण है ही। तो इस रेमेडी को जरूर यूज करें, आपको डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है। नेक्स्ट रिजल्ट, और एलोवेरा और नींबू को मिक्स करने से क्या जबरदस्त बेनिफिट हमें मिलेंगे। हमारे स्कैल्प को मॉइस्चर प्रदान करता है। स्कैल्प पे मतलब मॉइस्चर होगा तो क्या होगा, हमारी मतलब ड्राइनेस को खत्म करता है। इनको मतलब ड्राई हेयर की प्रॉब्लम है ना, उनको ये रेमेडी जरूर यूज करनी चाहिए। बहुत जबरदस्त, बहुत अमेजिंग रिजल्ट आपको इससे मिलेंगे। जी हाँ, मैं प्रीटी श्योर हूँ। और आप कमेंट बॉक्स में मेरे साथ शेयर भी करेंगे और किया कीजिए जरूर। मैं आपको पता ही है सबसे ज्यादा कमेंट पढ़ने से बहुत ज्यादा खुश होती हूँ आपके रिप्लाई से कि मैम ऐसे रिजल्ट मिल रहे हैं, इस टॉपिक पर वीडियो बना दीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है और आपको भी और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपकी मनपसंद वीडियो, मनपसंद रेमेडी देखने को मिलेगी, मन और आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएंगी जो आपको प्रॉब्लम्स है। बताएंगे देखो कितने बेनिफिट्स हैं कमेंट करने के। तो ये मॉइस्चर प्रदान करता है, ड्राइनेस को खत्म करता है और जो ऑयली स्कैल्प है उससे भी छुटकारा दिलाता है। नेक्स्ट रिजल्ट की बारी, इतना जबरदस्त, इतना मिराकल करने वाला इंग्रेडिएंट है ना, मतलब मिक्सचर है ये। मतलब आपकी हेयर ग्रोथ नहीं हो रही है, फॉलिकल्स मतलब नीचे दो मुँह बाल हो जाते हैं, उनको भी खत्म करता है, जिनको क्या बोलते हैं, स्प्लिट एंड्स, ठीक है। दो मुँह बाल हो जाएंगे तो बालों की ग्रोथ नहीं होगी, ऐसे करके दो मुंह बन जाते हैं तो ग्रोथ कैसे होगी, वो नहीं होंगे तभी आपको मतलब अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो ये क्या है, बालों की ग्रोथ भी हमारी अच्छी हो जाएगी, लेंथ भी बहुत अच्छी होती है, फॉलिकल्स हमारे मजबूत भी होते हैं। तो हम इस रेमेडी को क्यों ना फॉलो करें, फॉलो जरूर करें इस रेमेडी को। दिक्कत आती है इसको यूज करने में तो मेरे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें, मैं आपको उसका सोल्यूशन भी बताऊंगी। अब इसको लगाना कैसे है अब मैं आपको ये बताऊंगी। आपको क्या करना है, अपनी बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग वैसे 2 से 3 चम्मच एलोवेरा जेल ले लेना है, ज़्यादा लंबे हैं तो 4 चम्मच भी ले सकते हैं। मेरे जितनी लेंथ में आपको 3 चम्मच बहुत रहेगा। कुछ ड्रॉप्स, जी हाँ, नींबू आपको यूं नहीं कि आधा निचोड़ दें, जी हाँ, ये काम बिल्कुल नहीं करना है। बिल्कुल कुछ बूंदे डालनी है, 5-7 बूंदे बस, इतना ही डालना है। अच्छे से मिक्स कर लें, थोड़ा सा मतलब उसको क्रीमी टेक्सचर आ जाए, अच्छे से इस मतलब इतनी देर तक मिक्स करना है। फिर अपने मतलब हेयर आपके ना बिल्कुल मतलब थोड़ी देर बिल्कुल क्लीन होने चाहिए, क्लीन हेयर में ही रेमेडी को करें। आपको अपने पार्ट्स निकाल निकाल के हमेशा रेमेडी को यूज करना है। ऐसे ऐसे करके पार्ट निकालते जाएं और लगा लें। अपने स्कैल्प को अच्छे से कवर कर लें और लेंथ पर भी आप इसे लगाएं जरूर, ठीक है। ऐसे आपको इसे लगाना है। अब आपको नेक्स्ट उसमें रिजल्ट मैं आपको बताऊंगी, नेक्स्ट बार में बताऊंगी नेक्स्ट में कि भाई इसको कितनी देर रखना है। जी हाँ, इसको बहुत ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है, 1 से 1.5 घंटा ही रखें। 1 घंटा सफिशिएंट रहेगा क्योंकि एलोवेरा थोड़ा जल्दी सूख जाता है, ठीक है। मॉइस्चर हमारे बालों को प्रदान करता है, पर इसको मतलब ड्राइनेस इसके अंदर एलोवेरा के अंदर बहुत जल्दी आती है, इसलिए 1 घंटे बाद आपको क्या करना है, माइल्ड शैम्पू से आपको शैम्पू कर लेना है, बालों को धो लेना है। इतने अमेजिंग, इतने धमाकेदार आपको रिजल्ट मिलेंगे, आप मतलब रह ही नहीं पाएंगे कि मेरे साथ शेयर ना करें। कमेंट बॉक्स में मेरे साथ नीचे आके शेयर भी जरूर करेंगे। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शैम्पू वगैरह के लिंक मैं आपको दे दूंगी। हर्बल शैम्पू का यूज करें, मैं हमेशा बताती हूँ, मैंने लास्ट वीडियो में भी हमेशा बताया है। डेली मतलब केमिकल वाले शैम्पू का, वैसे हर्बल शैम्पू भी आते हैं बहुत ज्यादा, और आजकल बहुत अच्छे अच्छे ब्रांड के और शैम्पू भी आ गए हैं हर्बल। मतलब आप कहेंगे कि मैम उससे क्लीन नहीं होते बाल, तो आपको क्या करना है, हर्बल शैम्पू डे एक से एक छोड़ के, मतलब अल्टरनेटिव डेज में आप लेते हैं तो एक दिन छोड़ के एक दिन आप क्या करें, अल्टरनेटिव डेज में एक दिन वो करें, एक दिन दूसरा यूज करें। और बहुत अच्छे अच्छे ब्रांड के शैम्पू आ गए हैं केमिकल फ्री, उनके लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल दूंगी, जिससे आपको ईजी हो जाएगा। मतलब एलोवेरा और उसके हैक्स मैंने आपको बताए हैं, एलोवेरा और नींबू के मतलब हैक्स नहीं, रिजल्ट बताए हैं। हैक्स की वीडियो भी मैंने मतलब पहले बनाई है, वो शायद जा चुकी होगी, आप चेकआउट कर लीजिएगा। हैक्स की वीडियो भी मैंने बनाई है, बहुत ज़बरदस्त हैक्स थे उसके अंदर भी, उनसे भी जरूर चेकआउट आप कर सकते हैं। तो वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो या मेरे चैनल पे कुछ भी अच्छा लगा हो तो आपको क्या करना है, सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करे बिना बिल्कुल मत जाइए। लाइक का थम्स अप का बटन ऑन कर दीजिए, लाइक का रेड कलर का बटन ऑन करने के बाद बेल को जरूर हिट करना है और आपको ऑल पे सेट करना है नोटिफिकेशन बेल, मतलब नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले, सबसे पहले आप रेमेडी का फायदा उठा सकें, ठीक है। और फ्रेंड फैमिली के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में नेक्स्ट वंडरफुल रेमेडी के साथ। Till then, bye bye.